कि मेरे भाजयों आज मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि ऊपर का मॉंटेन सीद में बढ़ा वाला ओरिंग कैसे चेंज करते हैं तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं जहेंन दिखाएए देखिए मेरे भाजयों यह यह स्ट्विंग मोटर है अब हम इसको खोलना पहले हम सभी पाइपों को खोल लेंगे फिर हम आपको आगे वीडियो में दिखाएंगे बन देख पहले हम 36 के पाने से जो है इस पाइप को खोल लेंगे मेरे भाइयों यह अडेप्टर वाला जो ब्लॉक है आप इसको भी खोल लीजिएगा ताकि परिशानी ना हो कि मेरे भाइयों हमने इना बॉन लगाया था इसलिए ठोकन अपड़ा है हमारा ओरिंग को इसमें चिपक गया है मेरे भाइयों मैं ध्यान देने वाली बात आपको बताऊंगा कि जब भी आप केसिंग ब्लॉक को खोलेंगी मतलब स्विंग मोटर का जए उपर का भाग है इसक केसिंग वाल्ब को जब भी खोलिएगा तो यह गेज वाला जो आप देख रहे हैं हम वीडियो में दिखा रहे हैं इस पलक को आप खोलने के बाद ही उठाईएगा क्योंकि यह नीचे जो पाइप दिया हुआ है उसमें ठ्रेड रहता है नहीं तो आप यह निकलेगा नहीं आप इस बात को ध्यान में रखिएगा कि आप जो है कभी भी इसको जो है यहां से इसको निकाल लीजिएगा हम आपको करीब से दिखा दे रहे हैं या जो गेर आइल चेक करने का गेज है आप इस पलक को खोल लीजिएगा 32 के पाने से यह ध्यान देने यो के बात है विशे जो कि यहां से आईल बहुत सारा आईल लीकेज होता है और यह जो है इस जगह से लीकेज होता है इस जगह से ज़्यादा करके लीकेज होता है समझ जाइए कि जो है हमारा केसिंग वाल्व का जो है वो मोटा वाला वोरिंग चला गया है तो मेरे भाईयों या यह ध्यान देने योग बात थी विशेज करके आप स्विंग मोटर जब भी खोलते हैं तो यह ध्यान देना भाईयों इसे उठाने के लिए हमने दो इलंकी बॉर्ड लगा लिया है इसलिए अब हम इसे इस परकार से देखे उठा लेंगे अब हम आपको केसिंग वाल दिखाएंगे जिस पर तीर का निसान है आप देख सकते हैं और हम अब हम आपको केसिंग वाल का जो बड़ा वाला ओरिंग है उसे हम आपको दिखाएंगे आप एरो के मार्क पे देख सकते हैं हम ओरिंग बता रहे हैं यह बड़ा वाला ओरिंग है जो हमने लगा करके एंडावोंड लगा दिया है दोस्तों वीडियो यहीं पर खत्म करता हूँ जहां भी रहिए सौस्त रहिए मस्त रहिए वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बिल आइकन को दबाना मत बूलिए ताकि हमारा अगला मेंटिकेशन आपको सबसे पहले में